हेलो मेरे प्लांट्स लवर, स्वागत है आपका Tinku ki Duniya में। तो फ्रेंड्स, आज मैं आपको ऐसे तीन फर्टिलाइजर बताऊंगी जो हमारे किचन में ही होते हैं, बट जानकारी ना होने के कारण हम उन्हें वेस्ट कर देते हैं। इन फर्टिलाइजर को यूज करके आप अपने प्लांट्स को हेल्दी और खूबसूरत बना सकते हैं। मैं तो हफ्ते में एक बार इस फर्टिलाइजर का जरूर यूज करती हूँ। आजकल गर्मियों के दिन हैं तो पौधों की जड़ें वैसे ही सूख जाती हैं जल्दी, तो इस फर्टिलाइजर को आप हफ्ते में एक बार जरूर डालें। तो चलिए मैं आपको बताती हूँ ये फर्टिलाइजर कैसे बनाया जाता है। फ्रेंड्स, वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें ताकि कोई भी पॉइंट छूटे ना। दोस्तों, जब भी आप घर में चावल बनाते होंगे तो इस पानी को फेंक देते होंगे, बट इस बार आपने ऐसा नहीं करना है। इस पानी को अलग से एक बर्तन में छान के रख लेना है और इस चावल के पानी में थोड़ा सादा पानी मिला करके रखना है। तैयार है पौधों में डालने के लिए फर्टिलाइजर। फिर आपको इसको अपने इंडोर, आउटडोर हर पौधों में थोड़ा-थोड़ा डालना है। दोस्तों, आपको पता है चावल के पानी में बहुत सारे पोषक तत्व पाए जाते हैं, जैसे कि protein, fibre, amino acid, calcium, phosphorus, iron, zinc, potassium, calcium. तो दोस्तों, अगर चावल के पानी में इतने पोषक तत्व पाए जाते हैं तो सोचिए वो हमारे प्लांट्स के लिए कितना हेल्दी होगा। दोस्तों, बात करें अपने दूसरे फर्टिलाइजर की, तो इस तरह से चने अपने घर में पूरी रात भिगा के हर कोई रखता होगा, चाहे चने हो चाहे राजमा हो, हम पूरी रात उसे भिगा के रखते हैं। इसका पानी इस बार आपने फेंकना नहीं है, एक अलग से बर्तन में निकाल लेना है इस तरह से, और उसमें सादा पानी मिला के रखना है। ये कुछ इस तरह होगा। उसे अपने पौधों में थोड़ा-थोड़ा हफ्ते में दो बार इसे अपने प्लांट्स में जरूर डालें। इसमें भी बहुत सारे मिनरल्स, कैल्शियम, फास्फोरस वगैरह पाया जाता है, जो हमारे प्लांट्स के लिए, उनकी पत्तियों के लिए बहुत अच्छा होता है और प्लांट्स को काफी हेल्दी बनाता है। यह पौधों के लिए एक बहुत अच्छा फर्टिलाइजर का काम करता है। तो फ्रेंड्स, बात करें अपने तीसरे फर्टिलाइजर की, तो प्याज अपने घर में हर कोई यूज करता है। इस तरह से उनके छिक्कल निकलते हैं तो उन्हें फेंक देता है। इस बार ये छिक्कल हमने फेंकने नहीं है, इकट्ठे कर लेने हैं। एक बर्तन में इन प्याज के पत्तों को सब इकट्ठा कर लें। उसके बाद इसमें पानी भर के रख दें। इसे हमने फिर ढक के रख देना है और इसे ओवरनाइट इसी तरह रखना है।
नेक्स्ट डे ये कुछ इस तरह दिखेगा। इसे हमने एक छन्नी की सहायता से अलग से छान लेना है ताकि इसमें जो कूड़ा करकट है वो अलग हो जाए। इसमें भी सेम वही प्रोसेस करना है। इसमें हमने थोड़ा सादा पानी मिला देना है, डायरेक्ट इसे नहीं डालना है। इसमें सादा पानी किसी भी फर्टिलाइजर में तीनों में मिलाना बहुत जरूरी है और इसे अपने सारे पौधों में डालना है। स्नेक प्लांट्स के लिए ये बहुत बढ़िया फर्टिलाइजर है। मैंने पिछले वीडियो में आपको बताया था कि मैं स्नेक प्लांट्स के लिए फर्टिलाइजर बताना बताऊंगी। ये सभी प्रकार के पौधों के लिए बहुत अच्छा फर्टिलाइजर है।
फ्रेंड्स, आशा करती हूँ आपको मेरी ये जानकारी पसंद आई होगी और आपके कुछ काम भी आएगी। अगर आप मेरी इस तरह की जानकारी और पाना चाहते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि मेरी हर जानकारी आप तक पहुंच सके। Thank you.